कुलवरा गाओं में सलक किनारे गड़े में मिला नवजाज शिशू कल यूगी मा ने मरने के लिए छोड़ चौकीदार ने बचाई जान शियुपरी जिले के कोलारा साना शेत्र के कुलवरा गाउं में गुरुवार की शाम को सड़क किनारे गड़े में नवजाज शिशु मिला नवजाज शिशु को जिला स्पताल में भरती कर उपचार किया जा रहा है नवजाज को देख कर लग रहा है कि उसका जन्म 12-24 घंटे के बीच हुआ है जानकारी के अनुसार गुरुवार को ग्रामेड सड़क से गुजर रहते इस बीच उन्होंने सड़क किनारे गड़े में से किसी बच्चे की रोनी की आवाज सुनाई दी गड़े की बास जाकर देखा तो वहां लावारी सालत में पड़ा एक नवजाज शिशु रो रहा था गटना के सूशना गाउं के चौकिदार ने पुलिस और 108 एंबुलेंस को दी जिसके बाद मौके पर पहुची एंबुलेंस के चाला किंदल धाकर ने शिशु को जिला अस्पताल में बढ़ती कराया अब गाउं से बार इस गाउं अपनवार आए उसमें गाउं से बार गड़ी में गड़का मिलाया जो अमध्रस्ती से निकल नहीं तो इसकी आवाज आई रूती हुई तो आमने देख आती बच्चा पड़ा मिला लप जासी सुगी तो उस पोटा आया उताकि कंपनी में हम तो अपने घर पे थे हम आए पास पहुना आया था उदर से काउं से के बच्चे की आवाज आ जा रही हैं मैं गाउं का फूट बारू तो मैं बच्चे की इसी कंडिशन तो उटा की अमने कमरे में लपीट भी जोटा लाए उसके बाद में 108 को खॉल की जा 108 मों के प्यार फूल आ यहां है थाना कों से लगता है पॉला रस फॉला रस थाने का अपने अपने इस बिसेश्गा ने बजाया था तो पूले इसको उस्पीटल ले आ जा जा बच्चों के उस्था चुपरी है तो पर उसको आप अपने बादे कुछ भी जो बच्च्चा कहा है अब बच फोन तहां पर अभी है इतना पर होस्पिटल में है उस्पिटल में है कौन सी जगा पर है एसंचो जुद्री होस्पिटल इस तो एक हमेशन जुद्धी जुद्ध अभड़ में हुआ है तो इस मदद से शुट्री तक लेकर आयो है यह चुल बट्टी गराब है तो इस अब बच्चा भी शुट्टा नहीं है। बच्चा सही है दो किलो बैंगी निगला उसी लिए। अब लड़का है निवन है वो कि फुलवार गाहों के बाहर पच्ची रोड़ा उसको अब बच्चे की आलत अच्छी नहीं है उसको ऑक्सीजिन सपोर्ड पर टीटमेंट चाली करें हैं। अब बच्चे की आलत अच्छी नहीं थी शास लेने परेशानी थी तो अब उसको अबने ट्रीटमेंट चाली कर दीए उक्तिकरी रोक्सिन लगा दीया।